Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं वाटर ट्रीटमेंट स्टॉक की। Long Term Investment की अक्सर हम बात करते हैं, लेकिन जो साइड में चार्ट आपको देखने को मिल रहा है बहुत ही इंप्रेसिव, ये कहीं पे भी आपको देखने को मिल जाए। इसको बड़े टाइम फ्रेम वाइज कैसे समझते हैं और ये जो आप मूवमेंट देख रहे हो, देखिए जब छठ पूजा थी अभी अक्टूबर एंड में, तो उस टाइम पे जब एक मेन इशू निकल के आया था, यानी कि नदियों नालों में जो गंदगी थी, वो एक मेन वाटर पॉल्यूशन का इशू निकल के आया था उस टाइम पे, और काफ़ी हाईलाइट भी हुआ था। क्यों हाईलाइट होगा आपको पता ही है भाई, जो पॉलिटिकल पार्टी चाहती है जिस इशू को हाईलाइट करना, जहाँ पे कोई इलेक्शन चल रहा हो या कुछ चल रहा हो, तो वहाँ पे वो हाईलाइट हो जाता है उस टाइम पे। छठ पूजा होती है, अक्सर ये इशू उस टाइम पे निकल के आता है। उस टाइम पे लोग पूजा करने के लिए पानी वाले जल स्रोतों का यूज करते हैं, और उन जल स्रोतों में जो गंदगी होती है, उसमें जब इतनी गंदगी हो तो उस टाइम पे दिखेगा वो, समझ रहे हो इस पार्ट को, जब वहां पे यूज हो रहा है तभी वो दिखेगा, अदरवाइज ये मतलब ऐसा नहीं कि उसी टाइम पे ही है, ये होता है बहुत। अब आप देखोगे एयर पॉल्यूशन की अगर बात करोगे, कब दिखता है लोगों को, जब दिवाली पे पटाखे फूटते हैं उस टाइम पे। अगर मेजर रीजन अगर आप इसको देखोगे, what is the reason कि पूरा का पूरा नॉर्दर्न जोन जो है वो एयर पॉल्यूशन की चपेट में आ जाता है, इतनी बड़ी धुंध हो जाती है पॉल्यूशन की वजह से, AQI यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स कहाँ पहुंच जाता है, उसका मेजर रीजन क्या है भाई, हवा की स्पीड कम हो जाती है, टेम्परेचर डिफरेंस, ये देखिए टेम्परेचर बिल्कुल यहाँ पे चेंज हो रहा होता है और हवा की स्पीड, विंड स्पीड बिल्कुल बहुत ही कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो ये धूल धक्कड़ है सब ऊपर उठा रहता है और इधर उधर जा नहीं पाता है। बस यही कारण है कि ये मेजर रीजन यही है, और बाकी तो आपको पता ही है भाई पॉल्यूशन के कितने कारण हैं ही, जिसको कौन ही मतलब 1% का भी मैं कहूंगा वहां पे डिक्रीज तो होना दूर की बात है, कई परसेंट इंक्रीज ही होता है। आज हम बात करने वाले हैं आयन एक्सचेंज की, जो कि आपके लिए आया था अभी एंड में, और जब 2100 के अराउंड का प्राइस था, अब आप कहोगे वाह। देखिए बहुत सारे लोगों ने आयन एक्सचेंज को चूज किया था हमारे वीडियो करने से पहले, और उन लोगों को अगर आप देखोगे तो बहुत सारे लोग, मैं कहूंगा जसविंदर सिंह जी हैं और ये ऑलिव जी हैं, ये बहुत सारे लोगों ने आयन एक्सचेंज को चूज किया था। और आयन एक्सचेंज आपके सामने आने का कारण था इसका फंडामेंटली स्ट्रांग होने के बावजूद भी अंडर वैल्यूड पड़े रहना। आज की डेट में अगर आप देखोगे तो 2400 के पार जा चुका है, और ये जसबीर जी तो का कहना है कि भैया हमारा जो टारगेट था वो तो आयन एक्सचेंज में ऑलरेडी अचीव कर लिया है। बढ़िया भाई, बहुत ही बढ़िया। लेकिन जरा देखिए ये डेली का चार्ट है जो हमने आपके सामने ऑलरेडी रखा है, आप ध्यान से देखने की और समझने की कोशिश करना। इसमें देखोगे अगर आप डेली के चार्ट में बेस का फॉर्मेशन, ये बेस के फॉर्मेशन को आप देख रहे हो, 200 SMA पे के ऊपर ये बेस का फॉर्मेशन हो रहा है। अब जरा देखिए, और अगर मैं कहूं कि एंड में, यानी कि जब आपके लिए वीडियो आया था तो जनरली I think ये अक्टूबर का टाइम फ्रेम था, ये लेवल था प्राइस का।
2100 का लेवल, मतलब ये कैंडल बनी थी, ये कैंडल बनी थी 31 अक्टूबर के अराउंड का प्राइस आया था, उसके बाद कंसोलिडेट ये किया और आप देख सकते हो आप क्या रैली देखने को मिली। अब इसको समझने की कोशिश करते हैं लो रिस्क के साथ। मान लो ये आपको देखने को मिल रहा है कि भाई ये जो लाइन है वो ब्रेक हो रही है, ये बेस बन रहा है। अब आप इसको कहोगे, आप चाहे ट्रायंगल का हो या फिर इस इंपल्स के बाद इसको कुछ करेक्शन कहो, ठीक है। लेकिन अब इसको अगर जल्दी आपको समझना है तो जैसे ये वॉल्यूम बन गया था, ये बढ़िया रैली आ गई थी। अब अगली करेक्शन हमारे लिए जैसे इंपॉर्टेंट है, तो मान लो आप ले रहे हो 2120 के पास entry with the target of around this, ये लिक्विडिटी एरिया 2320। मैं अभी बिल्कुल इनिशियल लेवल की बात कर रहा हूँ क्योंकि हम छोटे टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं, बड़े बड़े टाइम फ्रेम में जाएंगे तो और लंबा टारगेट आपको देखने को मिलेगा। तो ये एंट्री है। अगर स्टॉप लॉस की बात करोगे तो बिल्कुल इमीडिएट स्टॉप लॉस ये है आपके पास, मतलब कितने पॉइंट का है आप कहोगे ये जा रहा है ऑलमोस्ट 60 to 80 points का, देख रहे हो, मतलब ये आपके पास देख रहे हो तो ऑप्टिमाइज्ड। अगर आप और डीप और बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से जाओगे तो ये स्टॉप लॉस आपका बन रहा है। फिर आप कहोगे वाह क्या रैली आई आयन एक्सचेंज में, देख रहे हो कितना clear cut structure, lower low lower high का स्ट्रक्चर यहां पे बदल गया, क्या बना हायर लो, और फिर यहां पे और ये स्ट्रक्चर बदला और आपके टारगेट को आसानी से अचीव किया। और अगर आपको यकीन नहीं है, यही सारी वीडियो जो है कॉन्सेप्ट्स आपको ये देखिए इस वीडियो में मिल जाएंगे देखने को, सीखने को। लेकिन आप हम चलेंगे बड़े टाइम फ्रेम पर समझने की कोशिश करेंगे। एक्चुअली इस स्टॉक को हम छोटे टाइम फ्रेम वाइज नहीं बल्कि बड़े time frame wise for a target of 2400 नहीं, for a target of this liquidity area 2700, 2800, 2900 इसके अराउंड के लिए जो है ट्रैक कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब बड़े टाइम फ्रेम की जो हमने अभी इस पर्टिकुलर छोटे पार्ट को समझा, अगर आप इसी चीज को देखो यहां पे देख रहे हो, इसी चीज को यहां पे समझने की कोशिश करो तो ये हमारा जो है मकसद था बुलिश क्रॉस, ये करेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट, और ये लेवल का एंट्री जोन, ये लेवल का स्टॉप लॉस डीप वाला, और टारगेट जोन 2700 से लेके 3000 का ये जोन। आपको यार वाह, कहा हम तो भाई 2400 का टारगेट जोन अटैच करने की कोशिश कर रहे हैं, आप तो बड़ी लंबी दूर। अब देखिए जो टाइम फ्रेम बदलता है तो फिर उसी हिसाब से आपके रिस्क मैनेजमेंट, उसी हिसाब से आपके टारगेट्स होते हैं। अब इसके ऊपर की अगर हम रैली की बात करें तो फिर से हमारी एक्सपेक्टेशन क्या होगी, थोड़ा सा करेक्शन दे या कंसोलिडेशन दे, क्योंकि जब ये कैंडल बन रही है, आप देखिए ये कैंडल अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल है। देखोगे एक मैं आप इसको कहूंगा जैसे हम बॉटम पे कहते हैं ना कि इस तरीके से सिचुएशन आपको देखने को मिलती है, इक्वल लोज या फिर हल्का सा लिक्विडिटी ग्रैब या फिर हल्का सा हायर लो, ये होता है आपका फॉर्मेशन। आप यहां पे देखोगे तो कौन सा वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट है। अब अगला इंतजार क्या होता है कि ये पिछले हाई एरिया को पार करे और फिर करेक्शन दे। थोड़ा सा क्लीन करते हैं इसको, फिर ड्रॉ करेंगे। देखिए अब देखिए अगला पार्ट क्या होता है कि ये देखिए ये क्या बनाया इसने, ये वाला फॉर्मेशन। फिर अब अगला पार्ट होता है कि इसको पार करे हाई को और फिर करेक्शन दे। तो हमारे लिए ये क्या होता है, ये जो स्विंग तैयार हो रहा है वीकली का, एक लो रिस्क वाला स्विंग तैयार हो रहा है। मतलब मान के चलो मैं अगर यहां पे 2100 के लेवल पे 10 शेयर खरीद रहा हूं और मैं बिल्कुल डीप स्टॉप लॉस के साथ जा रहा हूं, वो भी 1950 के अराउंड का, ठीक है। तो 150 पॉइंट का मैं एज्यूम करके यहां पे चलो 150 पॉइंट का मैंने रिस्क लिया, ठीक है। यानी कि 10 शेयर पे कितना हुआ, समझिए 10 शेयर पे कितना हुआ, 1500 का रिस्क, और टारगेट मैंने सेट किया ये जोन 2700। अब आपको यार 2100 से 2700 के लेवल पे 600 पॉइंट का ऊपर का टारगेट और नीचे 150 पॉइंट का आपका रिस्क, आपको कोई 1:4 का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हो गया। लेकिन रिस्क रिवॉर्ड को छोड़िए साइड में, सबसे पहले ये देखिए कि लॉस क्या 1500 का आप ले सकते हो। अगर 1500 का ले सकते हो लॉस तभी 10 शेयर खरीदोगे। अगर 3000 का लॉस अफोर्डेबल ब्रैकेट में है तो कितने खरीद लोगे, 20 शेयर खरीद लोगे। लेकिन अगर आप 15,000 का लॉस ले सकते हो तब आप खरीदोगे, आपको यार वाह 100 शेयर खरीद लिए मैंने, तो मैं तो 15,000 का लॉस लेने के लिए तैयार हूं। प्रॉफिट तो बात की बात है, पहले लॉस को फिक्स करना is very important. ये आपको, क्योंकि जब लॉस आपके अफोर्डेबल ब्रैकेट में होगा तब जाके आप इन टारगेट एरिया तक इंतजार कर सकते हो, तब जाके आपके अंदर इतना पेशेंस आ सकता है, क्योंकि लॉस का आपको डर नहीं है। क्यों नहीं है डर? क्योंकि उसका कैलकुलेशन आप लो रिस्क के साथ जा रहे हो, उसका कैलकुलेशन आपने ऑलरेडी कर दिया और अपने डर के हिसाब से ही अपने लॉस को जो है वो रखा है, अपने कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से ही लॉस को रखा है, अपने रिस्क की अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से ही उस लॉस को रखा है। इसको समझिए, अपने कैपिटल साइज के हिसाब से ही उस लॉस को रखा है। ये बहुत सारी चीजें एक एक करके हम आपको बता रहे हैं। ये आयन एक्सचेंज का आप देख रहे हो आज की डेट में ये शेयर, लेकिन अगर आप देखो तसल्ली से उसको समझो तो ये समझने वाला पार्ट जो ये स्विंग स्टार्ट हुई आपको खैर इतनी जल्दी, देखिए मेजर उस टाइम पे कॉज चल रहा था वाटर ट्रीटमेंट का, आपके सामने स्टॉक आया 31 अक्टूबर को। कारण क्या था? बस यही कारण था, ये वीकली की स्विंग स्टार्ट हो रही थी, ये कारण था। लेकिन हमेशा ध्यान रखें, risk management is the key. मैं आपको पता है रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बार बार क्यों फोकस करता हूं कि risk management is the key, क्योंकि यहां पे अगर प्लान फेल होता तो आपको पता है कि निकलना कब है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो आप इंट्राडे की बात करो, चाहे और छोटे टाइम फ्रेम की बात करो या बड़े टाइम फ्रेम की बात करो। फिलहाल वाइंड अप करता हूं वीडियो को और उम्मीद करता हूं सीखने को आपको जरूर मिल रहा होगा। पुराना वीडियो जरूर देखें, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। 10 दिन पुराना वीडियो है बस, और वहां पे क्योंकि प्राइस इतना राइज नहीं हुआ था, लर्निंग जरूर मिलेगी। और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। और अगर आप यहाँ पे इन वीडियोस के माध्यम से कुछ सीख रहे हो तो कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें। Thank you for watching the video.